हेलो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये रोज़ का प्लांट है, ये देसी रोज़ का। इस पर मैंने बर्डिंग की हुई है। ये ऑरेंज रोज़ था मेरे पास जो कि अब नहीं है। उसमें फंगस आ गई थी जिसकी वजह से उसको हटाना पड़ा मुझे। आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और ये 20-22 दिन का रिजल्ट है लगभग। एक दो दिन ऊपर नीचे हो सकते हैं पर इतना ही है। इसकी जो वीडियो मैं बना नहीं पाया जब मैंने इसकी ग्राफ्टिंग की थी तो, तो उसके बाद मैंने इसका अपडेट वीडियो बनाया है आपके लिए। और जो मैंने इसकी एयर लेयरिंग जो की है वो ग्राफ्टिंग के लगभग सात आठ दिन बाद ही की है। तो अभी इसमें तो टाइम लगेगा, अभी इसको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। आप अगर चाहते हैं तो इसमें और भी बर्ड लग सकती हैं। जैसे ये मैंने एक सिंगल लगाई हुई है, या एक आप इस जगह लगा सकते हैं और एक इसकी बैक साइड की, मतलब जो एक साइड है उसकी बैक साइड भी लगा सकते हैं, या इस जगह ऊपर भी लगा सकते हैं। अभी मैंने दो साल पहले एयर लेयरिंग की थी, मतलब मेरे पास रेड रोज़ था, उसमें मैंने ये येलो जो आप फूल देख रहे हैं इसकी ही बर्डिंग की थी। और रेड वाला आप ये देख सकते हैं, इसमें कली काफ़ी अच्छी कली है। ये देखिए नीचे की साइड जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने इसकी बर्डिंग लगाई थी, तो इसको दो साल हो गए और इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप भी इस तरीके से बना सकते हैं, आप दो से ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं बर्ड। मेरे पास फ़िलहाल यही दो कलर थे उस टाइम, तो मैंने उस टाइम ये दोनों ही लगाए हैं। इसने ग्रोथ स्टार्ट कर दी है और अभी देखते हैं अभी और कितना टाइम लगेगा इसके अंदर अच्छे से ग्रोथ होने में। उसके बाद इसको कट करके किसी और में लगा देंगे। और जैसे इसमें डबल है और मैं सोच रहा हूँ कि इसमें भी लगभग दो तो कम से कम करूँ इसके अंदर, दो नहीं तो तीन चार तो करूँगा ही करूँगा। अभी तो इसमें ग्रोथ स्टार्ट नहीं हुई है, इसको भी मतलब बर्डिंग के बाद ही लगाया है, सात आठ दिन बाद, तो अभी इसमें ग्रोथ स्टार्ट नहीं हुई है। अभी देखते हैं अभी इसमें और कितना टाइम लगेगा। दोस्तों ये पंद्रह से बीस दिन के बाद का रिजल्ट है उसके, जो आपको अभी जो मैंने दिखाया उसके बाद है ये। और उसकी ग्रोथ देखते हुए मैंने इसमें दो कटिंग और लगा दी है इसके अंदर। बर्ड नहीं लगाई इस बार, मैंने इसकी रोज़ की कटिंग लगाई है, जिसमें से ये आप देख सकते हैं थोड़ी ड्राई हो रही है। इससे ऊपर का जो एरिया है वो ड्राई हो रहा है। कोई इशू नहीं है, अगर होता है तो ठीक है, नहीं तो एक तो हमारे पास है ही, और जो ऊपर वाली है वो तो उसकी ग्रोथ अच्छे से है ही।
काफ़ी अच्छा मतलब ग्रोथ हो रही है, कोई दिक्कत नहीं लग रही मुझे तो। और ये दो देसी रोज़ है, इसमें आप आ, मैं आपको इसका रोज़ दिखाता हूँ। ये देखिए आप कितना बड़ा है इसका रोज़ जो है, और इसमें भी कलियाँ भी काफ़ी हैं। जैसे एक तो आपको दिख ही रही है ये, और इसमें काफ़ी मतलब खिल चुके हैं फूल, और ये इधर भी हैं, तो अभी है ग्रोथ स्टार्ट हो रखी है इसकी। अभी इसमें जड़ है लेकिन कम मालूम पड़ रही है। अभी मैंने इसकी बैक साइड से पन्नी फाड़ी थी थोड़ी सी, तो मिट्टी हटा के, तो हाँ दिख रही है, लेकिन अभी मेच्योर नहीं है, तो अभी हटाना बेकार रहेगा, ख़त्म ख़राब हो सकता है हमारा पौधा जो है, जो हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और एक चीज़ और, ये देखिए ये दोस्तों यहाँ से बर्ड निकल रही है देसी वाली, इसको रिमूव करना है। अगर हमने इसको रिमूव नहीं किया, जैसे एक ये है, तो जो भी इस हमारे पौधे को ताकत मिलनी चाहिए, जो हमारी जो बर्डिंग है उनको ताकत मिलनी चाहिए, वो सारी ताकत इन पे शिफ्ट हो जाएगी और हमारी बर्ड की जो है ग्रोथ स्लो हो जाएगी काफ़ी, या रुक जाएगी या मर भी सकता है पौधा, इसमें कुछ भी हो सकता है। और हमारी जो बर्ड है वो अच्छे से सक्सेस हो चुकी है। अब जो भी टाइम लगना है इसकी रूटिंग में, जो भी टाइम लग रहा है, क्योंकि इसमें लगभग तीन महीने तो लग ही जाते हैं टोटल, अगर बर्डिंग से लेके, और अगर एयर लेयरिंग कर रहे हो, एयर लेयरिंग में ढाई तीन महीने मौसम पे डिपेंड करता है, और इतना ही वक्त लगता है कम से कम। चलिए दोस्तों, मिलते हैं इसके अपडेट वीडियो में, तब तक आप अपना और अपने गार्डन का ख्याल रखें।